Automation testing जो है, अगर आपको कोडिंग का इंटरेस्ट है तो आप Automation testing भी आगे परस्यू कर सकते हो आफ्टर manual testing, ठीक है। जो मैं रिकमेंड करता हूँ कि manual testing सीखने के बाद ही Automation testing सीखी जाए। हमारा जो ये अलग अलग टॉपिक्स हैं, manual testing, basic plus advance, जिसमें हम एडवांस में जीरा और अजाइल देखेंगे, ठीक है। मोबाइल एप्लीकेशन टेस्टिंग देखेंगे, एपीआई टेस्टिंग देखेंगे जिसमें हम पोस्टमैन टूल का यूज करेंगे, परफॉर्मेंस टेस्टिंग देखेंगे जिसमें हम जेमीटर टूल का यूज करेंगे, डेटाबेस टेस्टिंग जहां पे हम एसक्यूएल और माईएसक्यूएल देखेंगे, सिक्योरिटी टेस्टिंग देखेंगे, ठीक है। पूरा हमारा जो course रहेगा वो 60% थ्योरी और 40% प्रैक्टिकल करेगा। प्रैक्टिकल मैं वही करवाऊंगा जो लाइफ, अ, मेरे इन हाउस प्रोजेक्ट्स हैं जो, ठीक है, जो मैं किसी कंपनी में जो काम करता हूँ वहां पे जो प्रोजेक्ट्स मैं डील कर रहा हूँ, मैं उन्हीं प्रोजेक्ट्स में आपको हैंड्स ऑन करवाऊंगा, उसी प्रोजेक्ट्स का आपको एक्सपीरियंस भी होगा। आपको सेशन रिकॉर्डिंग्स दी जाएगी, नोट्स दिए जाएंगे, जैसे नोट्स आपने देखे आज उसी टाइप के नोट्स आपको दिए जाएंगे सेम, ठीक है। और जैसे आपने बताया, मैंने आपको जैसे इंट्रोडक्शन में देखा कि आप कोई नॉन आईटी बैकग्राउंड से किसी ने बीएससी एमएससी किया है, या अभी जो, अ, जिसका ईयर गैप है, या जो अभी अभी पास आउट हुआ है, ठीक है, या जिनका पास आउट ईयर भी बहुत पहले का है, ठीक है, उन सब के केस में आपको as a experience candidate, code panda show करवाएगा, जहां पे आप as a experience QA tester आप किसी कंपनी में बैठोगे, ठीक है। अब वो एक्सपीरियंस कैसे आएगा, वो पूरे course करने के बाद आएगा। तो ये जो course है वो एक बिगिनर से लेके थ्री टू फोर इयर्स के एक्सपीरियंस तक के जो क्यूए होते हैं उनके लिए ये course पूरा बनाया गया है, ठीक है। उसके जो पूरा कंटेंट है वो जस्टिफाई करता है, अगर आप इंटरव्यू दोगे कहीं पे तो पूरा जस्टिफाई करेगा कि आप तीन से चार साल के एक्सपीरियंस के, अ, कैंडिडेट हो, अगर आप पूरा अच्छे से कर लेते हो। ये जो प्रोग्राम है ये hundred percent job guarantee program है, ठीक है, जहाँ पे आपको सिर्फ ये दो कंडीशन फॉलो करनी है, आपका एट्टी परसेंट अटेंडेंस होना चाहिए और eighty percent dedication. Dedication as in जो मैं आपको करवाऊंगा वो आपको करना है, टास्क पूरे कर, कंप्लीट करने हैं, आपको एक्टिविटी दिखानी है, अ, क्लास में, इंटरेक्टिव, अ, इंटरेक्टिव रहना है हमेशा, ठीक है। नॉर्मल पैकेजेस जो रहते हैं वो थोड़ा बताया कि भाई अगर आप 0.6 एक्सपीरियंस लगाते हो, ठीक है, तो सिटी और company worst to worst case scenario 3.2 LPA से स्टार्ट होता है, ठीक है, ये मिनिमम है, ठीक है, इससे ज्यादा भी आप ग्रैब कर सकते हो, 4 एलपीए, 5 एलपीए, यहाँ तक भी स्टूडेंट के लगे हैं 1 ईयर एक्सपीरियंस में, ठीक है। ऐसे ही आप इंक्रीज करते जाते हो। पूरा course होने के बाद, ठीक है, आपका फिर मॉक सेशन होंगे, ठीक है, रिज्यूम प्रिपरेशन होगा। मॉक सेशन में आपको लाइव, अ, जैसे एनवायरनमेंट में इंटरव्यू होता है वैसे ही आपके मॉक, अ, सेशंस होंगे, वहां आपको ग्रूमिंग किया जाएगा, ठीक है। आपके फिर इसके बाद आप फिर एक्चुअल इंटरव्यू में आपको बताएंगे कि यहाँ यहाँ वैकेंसीज है, यहाँ पे जॉब्स हैं, आप यहाँ पे अप्लाई करो, पूरा सब बताएंगे। प्लस आप जो हमारे कहीं रेफर होता है तो आपको रेफर में आपको रेफर करेंगे उन कंपनीज में, आप वहाँ जाके इंटरव्यू दोगे, आपका ऑफर लेटर आ जाता है इंटरव्यू क्लियर करने के बाद, ठीक है। तो आपको experience letter, salary slip, background verification, ये सभी भी कोड पांडा क्लियर करवा के देता है आपको, ठीक है। Based on the charges, charges आपके क्या रहेंगे, 15% of the CTC, 15% of the CTC, कौन से सीटीसी, जो आपने यहाँ ऑफर लेटर ग्रैब किया हुआ है, ठीक है। और जो कंपनीज जिसमें हम आपकी एम्प्लॉयमेंट रजिस्टर करवाएंगे ये सब डॉक्यूमेंट्स के लिए, वो जेन्युइन कंपनीज रहेंगी, ठीक है। और इसके बारे में जो 15% ऑफ सीटीसी जो है, इसके बारे में आपको ज़्यादा जानना है तो आप काउंसलर से पूछ सकते हैं कि वन टाइम पेमेंट है, ईएमआई है, ईएमआई ऑप्शंस है अवेलेबल, और जानकारी के लिए कॉन्टैक्ट टू काउंसलर्स।